हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबका फिर से एक नई वैकेंसी के साथ। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पेयजल निगम उत्तराखंड की तरफ से डिप्लोमा और बी बी टेक वालों के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर लगभग सभी ब्रांचों के लिए वैकेंसी है। यहाँ पर सिविल, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल इंजीनियर्स एलिजिबल रहने वाले हैं। यहाँ पर आपका ना तो कोई एग्ज़ाम होगा, ना ही यहाँ पर आपकी कोई एग्जामिनेशन फ़ीस लगने वाली है। डायरेक्ट यहाँ पर आपकी भर्ती रहने वाली है। आप ऑल ओवर इंडिया में चाहे कहीं से भी हैं, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और क्या बताया गया है इनके ऑफिशियल नोटिस में, उसमें आगे जाने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि सिविल इंजीनियरिंग से संबंधित किसी भी लेटेस्ट जॉब का अपडेट आपसे मिस ना हो। और आप प्रीमियम टाइप जॉब्स के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कर लें, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस जो है आपका उत्तराखंड की तरफ से जल जीवन मिशन के अंतर्गत राज्य जल एवं स्वच्छता मिशन कार्यालय में रिक्त पदों को भरे जाने के संबंध में। आगे यहाँ पर आपको बताया गया है पेयजल एवं स्वच्छता विभाग उत्तराखंड शासन के अंतर्गत राज्य जल एवं स्वच्छता मिशन देहरादून के अधीन संचालित जल जीवन मिशन के अंतर्गत प्रतिनियुक्त संविदा के आधार पर कार्यक्रम अवधि तक स्वीकृत निम्न पदों पर योग्य एवं संबंधित क्षेत्र के अनुभवी अभ्यर्थियों वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से अनुबंधित किया जाना है। पदों का विवरण, निर्धारित वेतन मानदेय, वंचित शैक्षिक योग्यता, कार्य अनुभव का विवरण निम्नानुसार है। यहाँ पर जो आपकी भर्ती रहने वाली है वो उत्तराखंड शासन की तरफ से पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के लिए निकाली गई है। अब हम बात कर लेते हैं आपकी जो है पोस्ट क्या रहने वाली है, नंबर ऑफ पोस्ट आपकी क्या रहेंगी, पोस्टें जो है आपकी कैसी रहने वाली हैं, सैलरी आपकी क्या रहेगी और एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपसे यहाँ पर क्या मांगी गई है। जैसे सबसे पहली पोस्ट यहाँ पर आपकी रहने वाली है परियोजना प्रबंधक के लिए एक पोस्ट है, संविदा पर यह आपकी रिक्रूटमेंट रहने वाली है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। तो यहाँ पर आपसे बी बी टेक मांगा गया है, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल या फिर सिविल इंजीनियरिंग में। अगर आपने डिप्यूटेशन बेस पर काम कर रखा है किसी भी जल शक्ति डिपार्टमेंट में, चाहे वो आपका पेयजल हो, उत्तराखंड जल संस्थान हो या फिर इरिगेशन डिपार्टमेंट हो, और आपके पास मिनिमम थ्री ईयर का एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। वैसे आपके पास मिनिमम एट ईयर का एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं आपकी सैलरी के बारे में। तो सैलरी यहाँ पर आपकी परियोजना प्रबंधक के लिए सड़सठ हज़ार सात सौ रुपये से लेकर बीस लाख आठ हज़ार सात सौ रुपये प्रति मंथ रहने वाली है।
और अगली पोस्ट यहाँ पर आपकी रहने वाली है नॉन टेक के लिए। नेक्स्ट पोस्ट आपकी यहाँ पर रहने वाली है सहायक अभियंता यानी असिस्टेंट इंजीनियर के लिए। यहाँ पर civil, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल इंजीनियर्स एलिजिबल रहेंगे। बात कर लेते हैं आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। तो यहाँ पर आपसे बी बी टेक मांगा गया है civil, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, और इसी के साथ आपके पास मिनिमम थ्री ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। एक्सपीरियंस आपका वाटर सप्लाई सेक्टर का हो। बात कर लेते हैं आपकी एज लिमिट के बारे में। तो मिनिमम एज यहाँ पर आपकी एटीन ईयर होनी चाहिए और मैक्सिमम एज यहाँ पर आपकी फोर्टी ईयर होनी चाहिए। अगली पोस्ट यहाँ पर आपकी कनिष्ठ अभियंता यानी जूनियर इंजीनियर के लिए रहने वाली है। नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पर आपकी फोर है। संविदा बेस यहाँ पर आपकी जॉब रहेगी। अब हम बात कर लेते हैं आपकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन के बारे में। तो यहाँ पर आपसे डिप्लोमा मांग लिया गया है इन civil इंजीनियरिंग में। मिनिमम आपके पास थ्री ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। एक्सपीरियंस आपके पास वाटर सप्लाई सेक्टर का हो। मिनिमम एज यहाँ पर भी आपकी एटीन ईयर रहेगी और मैक्सिमम एज यहाँ पर आपकी फोर्टी ईयर रहने वाली है। तो जिन भी दोस्तों ने हमारे बी बी टेक या फिर डिप्लोमा कर रखा है civil इंजीनियरिंग से और आपके पास मिनिमम थ्री ईयर का एक्सपीरियंस है, तो आप ये इंटरव्यू ज़रूर अटेंड कीजिए। और यहाँ पर आपको नोट में करके दो नंबर पे बता रखा है, इच्छुक अभ्यर्थी निर्धारित आवेदन पत्र में वंचित सूचनाओं को भरकर समस्त प्रमाणित छायाप्रति एवं मूल प्रमाण पत्रों सहित जल जीवन मिशन कार्यालय, राज्य जल एवं स्वच्छता मिशन, पचहत्तर बटा अड़तीस Inder road, near Suri nursing home, Dalanwala, Dehradun, Uttarakhand में उपस्थित होना सुनिश्चित करें। आपको करना क्या है, आपको इस पीडीएफ का लिंक हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। आपको ये वाला Application Form भरना है। यहाँ पर आपको अपने पासपोर्ट साइज़ के फ़ोटो चिपकाने हैं। आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, आपका नाम, आपकी डीओबी, आपकी जो भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, ठीक है, आपने किस इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी से डिप्लोमा बी बी टेक किया है, किस ईयर के आप पास आउट हैं, प्राप्तांक आपका प्रतिशत क्या है। इसी के साथ जो है आपके एक्सपीरियंस के बारे में पूछा गया है। पत्राचार है तो यहाँ पर आपसे पता पूछा गया है, फ़ोन नंबर, मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर डालना है, ईमेल आईडी आपको यहाँ पर फिलअप करनी है और आप जितने भी आपके ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं वो सारे आपको जो है यहाँ पर संलग्न करने हैं और उन्हें जो है सेल्फ टेस्ट करना है, आपको हस्ताक्षर करने हैं, डेट डालनी है और आपको इस वाले एड्रेस पर पहुँच जाना है, ठीक है। यहाँ पर जो आपका जूनियर इंजीनियर का जो आपका इंटरव्यू है वह इंटरव्यू आपका रहने वाला है चार नवंबर को सुबह जो है साढ़े दस बजे से लेके बारह बजे तक आपके रजिस्ट्रेशन होंगे। आपको इससे पहले ही वहाँ पर पहुँच जाना है और इंटरव्यू आपके साढ़े बारह बजे से लेकर शाम के चार बजे तक रहने वाले हैं। I hope ये पूरी जानकारी आप लोगों को समझ में आई होगी। तो जो भी दोस्त हमारे उत्तराखंड वाले हैं, देहरादून में हैं या देहरादून के आसपास के हैं, तो आप के पास डिप्लोमा है, बी बी टेक है, डिज़ायर्ड एक्सपीरियंस है, तो आप ये इंटरव्यू ज़रूर अटेंड कीजिए। तो अभी के लिए इतना ही। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका thank you, शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर ज़रूर करें।